checkout settings, यानी कि वो लास्ट पेज जिसके थ्रू अब यूज़र अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि उसको उसका प्रोडक्ट कहाँ पर डिलीवर करवाना है। तो hello guys, once again welcome back to WsCube Tech YouTube channel. I am Pranjal Mathur. तो चलिए आज अपन समझते हैं कि आप किस तरीके से अपनी checkout settings को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो चलिए अपन अपने स्टोर पे चलते हैं। तो गाइज मैं आ गया हूँ अपने W S cube dot my Shopify dot com के एडमिन पैनल पर और यहाँ पर सेटिंग्स में जाएंगे और सेटिंग्स में लेफ्ट मेन्यू के यहाँ पर आपको मिलेगा एक चेकआउट का ऑप्शन। तो इस चेकआउट के ऑप्शंस के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें पूछेगा, जैसे कि क-, आपको अपने यूज़र को अकाउंट क्रिएट करवाना है या नहीं करवाना, अपने यूज़र से कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन लेनी है, जो चेकआउट का पेज है उसके अंदर और कौन-कौन सी फील्ड्स आपको ऐड और ऐड करवानी है और उसके अंदर क्या-क्या फिल करवाना है, ये सारी चीज़ें आपको इस चेकआउट के पेज पर इनेबल करवानी पड़ेगी, क-, अ, इनिशियलाइज करानी पड़ेगी। तो फर्स्ट है अपना कस्टमर अकाउंट। तो कस्टमर अकाउंट का मतलब ये है कि जब भी यूज़र अपना चेकआउट के पेज पर आएगा तो उसको अपना जो उसको एक अकाउंट क्रिएट करवाना कंपलसरी है या नहीं, तो ये चीज़ अपन डिसाइड करेंगे कि एट द एंड वो अकाउंट क्रिएट होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पर मेरे पास तीन ऑप्शन है, अकाउंट आर डिसेबल्ड। तो इसका मतलब ये है कि अकाउंट्स जो भी मैं क्रिएट करूंगा वो डिसेबल हो चुके हैं, यानी कि यूज़र कोई भी कस्टमर आएगा अपने स्टोर से परचेज करेगा एंड गॉन, यानी कि अब उससे अपन ने कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं ली कि यानी कि उसका नाम क्या है, उसका ईमेल आईडी क्या है, अपन ने कोई भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करी। अब आ रहा है कि अकाउंट्स आर ऑप्शनल्स, यानी कि अपना जो भी यूज़र आएगा वो अपने इस पर अकाउंट बना भी सकता है और नहीं भी बना सकता है, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। तो यहाँ पर अपन ने इसको एज अ ऑप्शनल चॉइस में रखा है। तो लास्ट है अपना अकाउंट्स आर रिक्वायर्ड, यानी कि जब भी यूज़र अपने चेकआउट के पेज पर आएगा तो उसको अपने अकाउंट को लॉगिन करना पड़ेगा या फिर on the spot account create करना पड़ेगा, अदरवाइज वो आगे प्रोसेस नहीं कर पाएगा। तो ये है अपने कस्टमर के अकाउंट्स। अब आता है कस्टमर को कांटेक्ट करने के रिगार्डिंग अपन बात करें तो अब यहाँ पर आ रहा है कि कस्टमर अपने फ़ोन नंबर और ईमेल के थ्रू भी अपने चेकआउट को प्रोसेस कर सकता है। तो यहाँ पर ये किसके रिगार्डिंग बात कर रहा है, क्योंकि जब भी ऑर्डर डिलीवर होगा तो उसको एक फ़ोन नंबर जाना चाहिए या फिर उसके पास एक कॉल जाना चाहिए या फिर एक ईमेल जाना चाहिए, या फिर मैं उसको सिर्फ और सिर्फ ईमेल के थ्रू ही कस्टमाइज करवाऊं। यानी कि मैं यहाँ पर जब भी मैं चेकआउट पर हूँगा तो मैं अपना ईमेल या फिर मैं फ़ोन नंबर यूज़ करूँगा, अदरवाइज मैं सिर्फ और सिर्फ उसकी ईमेल ही लूँगा। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं अपने यहाँ से ऑर्डर डिस्पैच हो तो उसको वहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ जाए कि यहाँ से ऑर्डर डिस्पैच हो चुका है या फिर एसएमएस आ जाए। अब यहाँ पर आ रहा है कि अगर आप उसका फ़ोन नंबर भी ऐड करा सकते हो जिससे कि शिपिंग के टाइम पर उसको कोई इनकन्वीनियंस ना हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि अपन यहाँ पर शॉपिफाई का ऐप भी डाउनलोड करा सकते हैं जिससे कि जो कस्टमर है अपना वो अपना ऑर्डर का स्टेटस देख सके। अब आता है अपना फॉर्म ऑप्शन। फॉर्म ऑप्शन का मतलब ये है कि अपन जब भी चेकआउट होगा तो उससे अपन को क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर हैं जिससे कि थ्रू अपन उसके नाम का बिल जनरेट कर सके शॉपिफाई के एंड से। तो यहाँ पर आ रहा है कि फुल नेम, तो फुल नेम के अंदर आ रहा है कि रिक्वायर लास्ट नेम ओनली, आप लास्ट नेम रिक्वायर चाहते हो या फर्स्ट एंड लास्ट नेम, तो मैं first name and last name को कंपलसरी कर रहा हूँ।
अब आ रहा है कंपनी नेम की कंपनी नेम आप चाहते आप वहाँ पर फील्ड दिखाना चाहते हो कंपनी नेम की, आप यहाँ पर तीन ऑप्शन डाल सकते हो कि हिडन, ऑप्शनल एंड रिक्वायर्ड। तो मैंने यहाँ पर अभी हिडन कर रखा है। अब आ रहा है कि आप एड्रेस के रिगार्डिंग आप क्या करना चाहते हो, तो hidden, optional and required. Required कर रहा हूँ। Shipping address, phone number hidden है तो मैं इसको रिक्वायर कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप अपने चेकआउट फॉर्म्स को कस्टमाइज करा सकते हो। अब आते हैं अपन टिपिंग पर। टिपिंग यानी कि एक छोटा सा टिप प्रोवाइड करना अपने चेकआउट के टाइम पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप शिपिंग के टाइम पर कोई टिप ऑप्शन डालना चाहते हो, यानी अगर मैं इस पर टिक करता हूँ तो वहाँ पर मेरे पास एक ऑप्शन आ जाता है कि मैं यस, मैं एक टिप का ऑप्शन रखना चाहता हूँ, यानी कि टिपिंग के ऑप्शन पर एक आ जाता है कि फाइव परसेंट की टिप देना चाहता हूँ मेरे ओवरऑल प्रोडक्ट पर, टेन परसेंट की टिप मेरे ओवरऑल ग्रैंड पर और थर्ड फिफ्टीन परसेंट की टिप्स मेरे ओवरऑल सब टोटल्स पर, यानी कि फाइव परसेंट की टिप, टेन परसेंट की टिप एंड फिफ्टीन परसेंट की टिप मेरे जितना भी ओवरऑल हो रहा है उस पर। तो मैं इसको अभी अनचेक करके आगे चलते हैं। अब आता है ऑर्डर प्रोसेसिंग। ऑर्डर प्रोसेसिंग का मतलब होता है कि जब भी कस्टमर चेकआउट करे तो उसके वहां पर कौन सा एड्रेस आना चाहिए बिल पर। तो यहाँ पर लिखा हुआ है use the shipping address as the billing address by default. तो यहाँ पर आप इसको चेक कर सकते हैं, अदरवाइज जो भी आपका बिलिंग एड्रेस होगा वही आपका शिपिंग एड्रेस भी होगा। अब आ रहा है कि अनेबल एड्रेस ऑटो कंप्लीशन की आप ऑटो कंप्लीशन करवाना चाहते हो एड्रेस, तो मैंने इसको टिक कर रखा है। अब यहाँ पर आता है कि after an order has been paid, यानी कि अगर ऑर्डर पेड हो जाता है तब अपन को क्या करना है, automatically fulfil the orders line items, यानी कि वो जो अपना ऑर्डर्स है उसको मैं लाइन बाय लाइन अपने आप उसमें ऐड कर दूं या फिर मैं इसको मैनुअली भी ऐड कर सकता हूँ। अब यहाँ पर आप इन तीनों में से कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आ रहा है कि जब भी अगर कोई ऑर्डर प्लेस हो जाता है तो आप उसको ऑटोमेटिकली आर्काइव कर सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको चेक कर सकते हो, अदरवाइज इसको अनचेक कर दीजिए। तो मैं इसको अभी चेक करके चल रहा हूँ। अब आ रहा है मार्केटिंग कंसर्न। मार्केटिंग कंसर्न का मतलब होता है कि जब भी मैं at the end checkout page पर आऊँ तो वहां पर मैं उससे अपने यूजर से बोलूँ कि मेरे को वहां पर अपनी ईमेल आईडी या एसएमएस यानी कि फ़ोन नंबर के थ्रू मेरे को वहां पर ईमेल को सब्सक्राइब करवाना है, जिसके थ्रू मैं अपने नए ऑफर्स या फिर किसी भी तरीके के न्यूज़ लेटर्स को मैं उनको सेंड कर सकूं। तो यहाँ पर मैंने कर रखा है ईमेल मार्केटिंग को चेक, यानी कि एट द एंड मैं उसको ईमेल के थ्रू मार्केटिंग अपनी स्टोर की करूंगा। अब आता है चेकआउट लैंग्वेज, यानी कि जब भी मैं एट द एंड जब भी चेकआउट करूंगा तो उसके वहां पर चेकआउट की लैंग्वेज क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पर अभी डिस्प्ले हो रखी है इंग्लिश, आप इसको चाहो तो मैंने चेकआउट लैंग्वेज पर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर आप आकर अपनी लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। तो ये थी अपनी चेकआउट की कुछ सेटिंग्स जिसके थ्रू आप अपने अपने चेकआउट पेज को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको आज की चेकआउट सेटिंग समझ आएगी, जहाँ पर अपन ने कुछ यूजर से अपन ने कुछ यूजर को सब्सक्राइब कराया और many other things. So guys, thank you watching this video and don't forget to hit the subscribe button. Thank you guys.